Hello दोस्तों, welcome back to ideology trader. आज के वीडियो में हम लोग coal india के स्टॉक को एनालाइज करने वाले हैं, क्योंकि इस हफ्ते स्टॉक ने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में बहुत अच्छे रिटर्न्स ये स्टॉक दे सकता है, इसलिए स्टॉक मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूं। तो इस वीडियो में मैं आपको बाइंग लेवल्स कहां पे करनी है, इसकी सपोर्ट लेवल क्या होने वाले हैं, कहां तक ये जा सकता है, इसके पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको नया डीमैट अकाउंट खोलना है दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एंजल ब्रोकिंग और अपस्टॉक्स की लिंक दे रखी है, उस लिंक पर क्लिक करके आप अपना नया डीमैट अकाउंट खोल सकते हो। तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं coal india के वीकली चार्ट्स पे और अभी जो प्राइस ट्रेड कर रहा है स्टॉक, देखिए 162.35 पैसा 40 पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है स्टॉक। हम लोग 162 का प्राइस मान के चलते हैं, क्योंकि ये वीडियो जो है ये मार्केट आज में मैं बना रहा हूं, तो हो सकता है ये प्राइस में आपको थोड़ा सा चेंज दिखे by the end of the day. But ये स्टॉक देखिए एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट देते हुए दिख रहा है मुझे इस हफ्ते, इसलिए स्टॉक मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं। तो इसके क्या बाइंग लेवल्स होने वाले हैं वो हम लोग जानेंगे। पहले हम लोग इसकी हिस्ट्री देख लेते हैं, कैसे इस स्टॉक ने अब तक परफॉर्म किया है। तो थोड़ा सा स्क्वीज आउट कर लेता हूं इस चार्ट को मैं। इसकी लाइफ टाइम हाइज मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए इसकी जो लाइफ टाइम हाइज रहे हैं ये अगस्त महीने में 2015 में लगे थे 447 के, और उसके बाद से देखिए कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड में रहा है। देखिए हाइज जो है इसके लोअर हाइज लगते गए और लोज जो है ये लोअर लोज लगते गए। और पेंडेमिक में स्टॉक ने देखिए लोज जो लगाए थे 109 रुपए के लगाए थे, और उसके बाद से ये थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ है और वापस इसने अपने जो अप ट्रेंड है वो स्टार्ट कर दिया है। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक में बहुत अच्छा जो है न्यूज आ सकता है और आने वाले टाइम में बहुत अच्छे रिटर्न्स भी ये स्टॉक दे सकता है। गवर्नमेंट जो है वो बहुत जो है ये मेहनत कर रही है अपने जो गवर्नमेंट स्टॉक्स है उनके ऊपर, जैसे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स हो गया, कोल हो गया, तो ऐसे जो स्टॉक्स है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं आने वाले कुछ महीनों में। तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा। और जैसे कि अभी आप देख रहे हो पावर सेक्टर में एक बहुत अच्छा ग्रोथ दिखाई दे रहा है, तो उसका फायदा कहीं ना कहीं इस स्टॉक को भी होने वाला है, क्योंकि ये जो है ये पावर जो एनर्जी है उसी से रिलेट कर रहा है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे लेवल्स आपको आते हुए दिख सकते हैं। तो इस स्टॉक में और भी कई सारे पॉजिटिव न्यूज है, जैसे कि ऑनलाइन ऑक्शन जो हो रहे हैं इनके, उसमें एक ग्रोथ देखी गई है, 52% की ग्रोथ देखी गई है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो बहुत ऐसे न्यूज है जो इस स्टॉक को ड्राइव कर रहे हैं और बहुत अच्छा पॉजिटिव सेंटिमेंट्स बना रहे हैं। तो आने वाले टाइम में बहुत अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। अगर आपको अब तक की इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को इस आई बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आपको मेरे चैनल से रिलेटेड सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहे। और अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप पे ये वीडियो देख रहे हो तो आपके राइट हैंड बॉटम कॉर्नर पे Ideology trader का एक छोटा सा आइकन दिख रहा होगा आपको, उस आइकन पे क्लिक करके भी आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो।
तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं coal india के वीकली चार्ट पे और अभी जो प्राइस चल रही है देखिए 162.50 पैसे 60 पैसे की प्राइस चल रही है और मोस्ट प्रॉब्ली ये स्टॉक जो है ये 162 के ऊपर ही क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होने वाला है। अभी 30 मिनट्स का टाइम अप्रोक्सीमेट बाकी है, बट हम लोग देख सकते हैं कि ये स्टॉक अभी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है और 162 के ऊपर ही क्लोजिंग देने वाला है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और एक ब्रेकआउट लेवल होने वाला है इस स्टॉक के लिए। क्योंकि अगर आप देखोगे तो लास्ट एक साल में इस स्टॉक ने कभी भी 152 या 153 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी है। यहाँ पे फरवरी महीने में स्टॉक 163 का हाई जरूर लगाया था, बट 152.20 पैसे की क्लोजिंग दी थी और उसके बाद देखिए स्टॉक वापस नीचे की तरफ चला गया था। यहाँ पे देखिए ये प्राइस जो है ये 162.80 पैसा 90 पैसा हो चुकी है। अभी बहुत अच्छी क्लोजिंग आने वाली है, यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे आने वाले टाइम में जो PSU sector के स्टॉक्स है जैसे कि BHEL भी हो गया, coal india हो गया, ठीक है, तो ये स्टॉक्स जो है ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न्स दे सकते हैं। इस पर आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, बहुत अच्छे रिटर्न्स इस स्टॉक्स में आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी जो बाइंग लेवल्स होने वाले हैं, यहाँ पे देखिए सपोर्ट कहाँ पर है इस स्टॉक के लिए, ये 143 से लेकर 155 के रेंज में है, क्योंकि इस स्टॉक ने देखिए 2 से 3 हफ्ते इस लेवल्स पे निकाले हैं। अगर आपको मैं डेली चार्ट्स में दिखाऊं तो यहाँ पे देखिए इस स्टॉक ने 145 से लेकर 155 के आसपास बहुत दिन निकाल चुका है ये स्टॉक। तो यहाँ पे ये जो लेवल्स है अब सपोर्ट का काम करेंगे इस स्टॉक के लिए, और ऊपर के लेवल्स कहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है, तो यहाँ पे देखिए पहला जो टारगेट होने वाला है ये 180 रुपीज का होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो है फॉल जो स्टार्ट हुआ था स्टॉक में लास्ट ईयर मार्च में, वो 180 रुपीज के आसपास से ही स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ पर जो पहला टारगेट होने वाला है ये 180 रुपीज के आसपास का होने वाला है। अगर ये स्टॉक 180 रुपीज के ऊपर निकलता है तो आपको 200 और 210 के आसपास के भी टारगेट्स इस स्टॉक में आते हुए दिख सकते हैं। तो अगर ये स्टॉक आपको 145 से लेकर 155 के बीच में भी मिलता है तो ये एक सपोर्ट जोन है, यहाँ पर जरूर एक्यूमुलेट कीजिएगा ये स्टॉक। अगर नीचे भी आता है तो ऊपर की तरफ जैसे मैंने आपको बताया 180 और 200 210 के आसपास ये स्टॉक जाने की क्षमता रखता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो दोस्तों coal india के ऊपर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे लिखकर जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ और have a good day. Thank you.